नगर निगम भिलाई शित्र अंतरकत नहरु नगर भेलवा तलाब में लोगों के प्रमुक आकर्शन का केंदर बना हुआ है वहाँ पर तलाब की सफाई का काम नेमित रूप से चल रहा है उसके साथ ही उद्यान विभाग द्वारा चारों तरफ लगे पेड़ की कटाई छट राइकर के सुंदर एवं आकर्शित बनाय जा रहा है बेलवा तलाब नहरु नगर सुपेला में निगम द्वारा चलाय जा रहा है साफ सफाई एवं सौंदरी करण के कार से रोज सुबह यहां स्वास्त लाब लेने आयोए लोगों को काफी खुशी महसूस हो रही है और य यहां लोग धीरे से आकर कच्रा और पूजा समगरी डालत कर चले जाते हैं गिस से यह तलाब गंदगी से भर जाता है जबकि इसके लिए अलग से इस्थल निर्धारित किया गया है साथी तलाब के अंदर से निकलने वाले कमल के कगडी धेंस एवं पंखुडियों को जैविक खाद बनाने के लिए राशी उद्ध्यान में गड़ा बनाकर जैविक रूप से निश्पादित किया जाएगा इससे बनी हुई खाद बहुत ही गुणकारी और उपयोग और पूरुबग महावल रहता है कुछ दिनों से थोड़ा सा उसमें वा गया था कमल का ठेस होगा रहा गया था कमल के फुल खिल गयते तो कमल ऐसे देखें दोब्ला अच्छा लगता है लोग उसको पसंद करते हैं लेकिन जब जादे हो जाता कोई चीज तो अच्छा नहीं ल चारो तरब मस्त हरे भारे पेंड लगे हैं नारियल के जाड़ हैं और भी कई प्रकार के हैं तो चारो तरब इधर दर हो गये थे जैसे कि बाल जब अपन नहीं काटते चारती दर हो जाए तो हो गया तो उसको ट्रीमिंग के आजरा खटाई चटाई के जरा बहुत को सुरत दिख रहा है इस तालाब को बीते दिनों गुरुद्वारा गुरुनानक सर संचारन कमीटी को इसके बेतर रख रखाओ के लिए सौपा गया था परन्तु ऐसा ना हो पाया इसी वज़े से निगम ने दोबारा इस भेलवा तालाब को अपने कबजे में ले लिया है और इस सालाब का सौंदर ये करन कराय जा रहा है एसी एन निउस के लिए भिलाई से संतोश शर्मा की रिपोर्ट